नमस्कार, मैं हूं नव्या और आइए बात करते हैं Rohit Shetty के रियलिटी शो Khatron Ke Khiladi के सीजन तेरह की। Back to back reality show में नजर आने वाले shiv thakare ने अब खुद की पहचान बना ली है। Bigg Boss 16 में shiv thakare का नाम आखिरी दिन तक गूंजता रहा। शिव को जनता का काफी प्यार मिला। शो खत्म होने के बाद भी शिव लगातार लाइमलाइट में बने रहे। शो के बाद उन्हें महसूस हुआ कि वो लोगों के दिलों पर राज करने लगे हैं। वहीं बिग बॉस के घर से निकलने के बाद वो Rohit Shetty के stunt based show Khatron Ke Khiladi season तेरह में पहुंचे। शो की शूटिंग साउथ अफ्रीका में लगातार जारी है। शूटिंग खत्म होने के बाद ये शो ऑन एयर किया जाएगा, लेकिन लगातार शो के सेट से कंटेस्टेंट के एविक्ट होने की खबरें सामने आती रहती हैं। इसी बीच अंदाजा लगाया जा रहा है कि shiv thakare खतरों के खिलाड़ी से बाहर हो गए हैं। दरअसल शिव को लेकर खबरें आ रही थीं कि वो जल्द ही roadies 19 में नजर आने वाले हैं। हालांकि अब इन खबरों पर मुहर लग गई है। एमटीवी के पेज पर एक तस्वीर शेयर की गई है जिसमें shiv thakare शो के सभी गैंग लीडर के साथ roadies 19 के सेट पर बैठे नजर आ रहे हैं। इस तस्वीर के सामने आने के बाद चर्चा है कि shiv thakare शो सीजन के चौथे गैंग लीडर होंगे। शिव अब गौतम गुलाटी, प्रिंस नरूला और रिया चक्रवर्ती के साथ अपनी टीम को लीड करते नजर आएंगे। वहीं इस तस्वीर के सामने आने के बाद माना जा रहा है कि shiv thakare की रोहित के शो से छुट्टी हो गई है। बीते दिनों roadies में दिखाया गया कि कई शख्स शिव के चेहरे का मास्क पहने नजर आ रहे हैं। अब इस तस्वीर के बाद समझ आ रहा है कि वैसे क्यों किया गया था। बता दें कि shiv thakare की दिन ब दिन बढ़ती कामयाबी देख उनके चाहने वाले काफी खुश हैं। यूजर्स का कहना है कि बस्ती की गलियों में आज सपनों की दुनिया में शिव पहुंच गया है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।